वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज की हमारी डेट है एक मार्च 2023। नया जो है महीना स्टार्ट हुआ है। अब देखिए अभी फरवरी के मंथ में काफी मतलब कम दिन होते हैं, तो अभी आप लोगों ने जितना भी अपना प्रिपरेशन किया है उसको अपना रखो जारी, जैसे भी आप रख रहे हैं। अब हम लोग यहाँ पर जो है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा कि भाई एक मार्च के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन से हैं। सबसे पहला हमारा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, आज भी हम लोग वही छह आर्टिकल्स को भी कवर करेंगे, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी को भी कवर करेंगे। तो फर्स्ट है हमारा आर्टिकल चंद्रशेखर आजाद के ऊपर। सेकेंड आर्टिकल है जो कि कामकाजी महिलाओं के सामने जितनी भी चुनौतियां आती हैं उनको। फिर पूर्वी राजस्थान की जो नहर परियोजना चल रही है, फिर है न्यूट्रिनो, जेम्स वेब टेलीस्कोप और पुलिस के सुधार। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ पर किस आर्टिकल से, जिसका नाम है चंद्रशेखर आजाद। चंद्रशेखर आजाद वो पर्सन जो कि यहाँ पर जिन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध एक नए चरण को आगाज किया था, नए चरण को स्टार्ट किया था। सब लोग जानते हैं, मानते हैं इस चीज को, बिल्कुल बखूबी जानते हो। आजाद, चंद्रशेखर आजाद, उनका एक्चुअली नेम आजाद नहीं था, एक्चुअल नेम था चंद्रशेखर तिवारी। 23 जुलाई 1906 को मध्य प्रदेश में उनका जन्म हुआ था। और फिर उसके बाद जलियांवाला बाग जो इंसिडेंट हुआ था उसमें भगत सिंह को भी काफी ज्यादा जो है प्रभावित हुए थे, प्लस साथ ही साथ चंद्रशेखर आजाद भी। और फाइनली फिर जो इसके खिलाफ गांधी जी की सबसे पहली मूवमेंट चल रही थी जिसका नाम है असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, उसमें जो है ज्वाइन कर लिया चंद्रशेखर आजाद ने। वैसे भगत सिंह ने भी किया था, ठीक है। तो जब उन्होंने ज्वाइन किया तो उनकी उम्र केवल पंद्रह साल थी और इसी दौरान उनको आंदोलन में भाग लेने के कारण गिरफ्तार किया गया था। और जब जेल में उनका नाम पूछा गया तब उन्होंने तुरंत ही क्या कह दिया था, आजाद मेरा नाम है। तब से चंद्रशेखर आजाद, एक्चुअली में तो चंद्रशेखर तिवारी है, पर तब से ये नाम क्या पड़ गया, चंद्रशेखर आजाद के नाम से इनको जाना जाने लग गया है, ठीक है भाई। और फिर गांधी जी जो है आप जानते हैं कि उन्होंने यहाँ पर अपना मना कर दिया था इस चीज के लिए गांधी जी ने कि मैं इस मूवमेंट को आगे स्टार्ट, मैं इस मूवमेंट को स्टॉप करता हूँ, रोक दिया था उन्होंने गांधी जी ने इस पूरी मूवमेंट को। तो उसकी वजह से यहाँ पर जो है चंद्रशेखर आजाद ने क्या ज्वाइन कर लिया था, राम प्रसाद बिस्मिल द्वारा स्टार्ट किया हुआ Hindustan Republican Association H R A, जिसको हम जिस नाम से जानते हैं, एच आर ए के नाम से उन्होंने अपना एक नया इनिशिएटिव ज्वाइन कर लिया। और इसमें सबसे सक्रिय सदस्य के रूप में भी वो जाने गए थे, बन गए थे, सबसे सक्रिय एक्टिव पार्टिसिपेशन रही थी उनकी। और फिर वहां पर जब 1925 में काकोरी ट्रेन डकैती का इंसिडेंट हुआ था तब भी वो थे। 1928 में जब जॉन सॉन्डर्स का मर्डर केस आया था कि भाई मारना सॉन्डर्स को था स्कॉट्स को मारना था, डेथ किसी और की हो गई थी। तो वो जो सीन चल रहा था उस समय काकोरी डकैती और ये वाला, इसमें भी जो है ये इन्वॉल्व थे। तो काकोरी के हत्याकांड जब हुआ, और जब काकोरी का हुआ ना तो ये बच के निकल गए थे। जब काकोरी का पूरा केस हुआ तब ये आराम से बच के वहां से निकल गए थे, ठीक है, मतलब आराम से इन द सेंस कि भाग गए थे। बाकी सब रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, ये सब लोग पकड़े गए थे, मगर ये जो है वो बच के यहाँ से निकल गए थे। तो जब वो निकल गए यहाँ से, तब क्या हुआ कि पूरी एचआरए बिखर गई। अब एचआरए के बिखरने की वजह से उसको दोबारा से गठित करने की जरूरत थी, और ये जो गठित करने का पूरा जो कार्यक्रम किया था वो किसने किया था, यहाँ पर भगत सिंह यहाँ पर जुड़े थे, और उसके बाद इसका नाम रखा गया था एच एस आर ए। तब नाम क्या पड़ गया था, H S R A, Hindustan Socialist Republic Association. ये किसने दिया था, भगत सिंह ने। ये नाम ही भगत सिंह द्वारा दिया गया। और फिर जब एच एस आर ए ने यहाँ पर ये सब किया, उनका ऑब्जेक्टिव क्या था कि भाई एक पूरा मजबूत समाजवादी सिद्धांतों पर एक स्वतंत्र भारत की निर्माण करनी है। और फिर फाइनली यहाँ पर जब ये सब कुछ हुआ, सॉन्डर्स मर्डर केस हुआ, वो जो फिर बॉम्ब फेंका गया लेजिस्लेटिव असेंबली में, सब भाग भाग के निकल गए वहां से, सारे के सारे लोग जो है वो अलग अलग हो गए और वहां से भाग के निकल जाते हैं, और चंद्रशेखर आजाद भी भाग जाते हैं, ठीक है। लेकिन फिर यहाँ पर क्या होता है, फाइनली इन सब चीजों के वजह से या कह लो या सब चीजों की वजह से, इन सब के बाद यहाँ पर एल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद में चंद्रशेखर आजाद अपने आप को मार देते हैं, खुद से ही गोली वो अपने आप को मार देते हैं। उनका ऐसा कहना था कि भाई अपना वो प्रण पूरा करेंगे कि पुलिस से अपने आप को वो नहीं मरवाएंगे या फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट से खुद को जीवित गिरफ्तार नहीं करवाएंगे, और खुद ही उस समय की मुठभेड़ में उन्होंने अपने आप को गोली मार ली थी। और जब वो जिस पार्क में, एल्फ्रेड पार्क में जिस जहां पर उनकी मृत्यु हुई थी, उसके बाद उस पार्क का नाम बदल के क्या कर दिया गया, चंद्रशेखर आजाद पार्क के नाम से उसको आज भी जाना जाता है। और उनकी मृत्यु के बाद जो है यहाँ पर, यहाँ पर कई मूवीज वगैरह ने भी उनको यहाँ पर काफी ज्यादा दिखाया है, उनके बारे में, उनकी जीवनी के बारे में, उनकी, उनकी लाइफ से जुड़ी हुई उनकी चीजों के बारे में काफी सारा जो है वो दिखाया गया है। तो चंद्रशेखर आजाद के बारे में याद रखिएगा, freedom fighter Chandrashekhar Tiwari real name था, H R A H S R A से थे। बाकी ये जो है इन्होंने काफी सारी चीजों को जो है अपने आप एक अपना नाम भी इन्होंने इस्तेमाल किया था, कहते हैं ना सूडो नेम। सूडो का मतलब क्या होता है, अपना फॉल्स नेम भी इन्होंने यूज किया था जिसका नाम है बलराज। जब इन्होंने अपना एच एस आर ए का पैम्फलेट साइन किया था तब इन्होंने यहाँ पर बलराज के नाम पे भी अपना नाम रखा था, ठीक है। कौन कौन से चीज से जुड़े हुए थे, काकोरी वाला केस हो गया, अशफाकुल्ला खान, ठाकुर रोशन सिंह, राजेंद्र सिंह, राजेंद्र नाथ लाहिरी, इन सब के साथ ये जुड़े हुए थे। और और एक ये चीज याद रखिएगा, ये सारी बातें जो है हमें किससे पता चलती हैं, एक पर्सन है जिनका नाम है मन्मथ नाथ गुप्ता। ये मन्मथ नाथ गुप्ता द्वारा एक बुक लिखी गई थी जिसका नाम है चंद्रशेखर आजाद, ठीक है। और उसी बुक में हमें सारी चीजों के बारे में पता चलता है, ठीक है भाई। चंद्रशेखर आजाद के बारे में थोड़ा सा फैक्ट्स है, ज्यादा मैंने नहीं बताए, छोटे छोटे से फैक्ट्स बताए हैं आप लोगों को, इनको याद रखिएगा। और झांसी जो है यहाँ पर, उन्होंने वहां पर भी कई बार जो है काम करने की कोशिश करी थी, झांसी में भी उन्होंने काफी सारी चीजों को उन्होंने मदद करने की कोशिश करी थी, ठीक है भाई। तो ये सब फैक्ट्स हैं बेसिक बेसिक, जिनसे आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। और सीधा सीधा क्वेश्चन आता है इन टॉपिक से, कहाँ पे क्या कैसे कब किसने किया था, तो ये सब सवाल आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, इनको कंप्लीट कर लेना और क्वेश्चन बन सकते हैं इससे। नेक्स्ट है हम लोगों का टॉपिक कि भाई जो विमेन है, वर्किंग विमेन की हम बात करेंगे, जो महिलाएं कामकाजी महिलाएं हैं, उनको यहाँ पर किन किन चीजों का, चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, वहां पर कौन कौन सी चुनौतियां हैं। अभी यहाँ पर जो मेंस्ट्रुअल पेन का जो लीव है वो अभी समस्या काफी ज्यादा उजागर हो चुकी है, ठीक है। जब ये एक टाइम पीरियड चल रहा होता है तो उसी के ऊपर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि भाई अभी पीआईएल इसके खिलाफ कुछ नहीं आएगी, जो भी फीमेल स्टूडेंट्स हैं, वर्किंग स्टूडेंट्स हैं, फीमेल हैं, उनके अगेंस्ट अभी इस तरीके की कोई भी पीआईएल को एंटरटेन नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये साफ बात बोल दी गई है कि इनमें से जुड़ी हुई किसी भी चीज को हम एंटरटेन नहीं करने वाले हैं। मेंस्ट्रुअल लीव के बारे में आपको मैंने पिछले लेक्चर्स में भी काफी सारी चीजें बताई हैं। इवन हमारा फंडामेंटल राइट आर्टिकल 15 और 16, यहाँ पर विमेन से बात करते हैं ना, आर्टिकल 15 के क्लॉज 1 में दिया है कि भाई हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है, हमारी जो पार्लियामेंट है, वो नए नए लॉज को एस्टेब्लिश कर सकती है। किसके लिए एस्टेब्लिश कर सकती है? अगर हमें कभी भी वुमेन सेफ्टी, वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर कोई भी चीजें लानी है तो वो यहाँ पर आर्टिकल 15 और 16 के तहत नए प्रोविजंस को इंट्रोड्यूस करवाया जा सकता है, ये लिखा हुआ है इसमें। तो बस वही कर रही है सरकार भी, उसी चीजों को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट भी यहाँ पर स्टेप्स ले रही है। फिर आर्टिकल 39 डी है जो डीपीएसपी का, वो भी कहता है equal pay for equal work for men and women, ठीक है, समान कार्य के लिए महिलाओं और पुरुषों दोनों के लिए समान वेतन का प्रावधान होना चाहिए। और 42 में भी मातृत्व राहत मैटरनिटी रिलीफ की बात की गई है। 51 ए का क्लॉज ई, जो 51 ए फंडामेंटल ड्यूटीज है हमारा, जो 42nd अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत ऐड किया गया था, उसमें भी ये बात बोली गई है कि महिलाओं की गरिमा को बनाए रखने के लिए जितनी भी अपमानजनक प्रथाएं हैं, डेरोगेटरी प्रैक्टिस है, प्रैक्टिसेस हैं, we have to renounce those derogatory practices, उसको प्रमोट नहीं करना है। चाहे उसमें सती आती है, चाइल्ड रीमैरिज आता है, सॉरी चाइल्ड मैरिज आता है, विडो रीमैरिज आती है, उन सबको प्रमोट नहीं करना है। साथ ही साथ सरकार ने यहाँ पर पंचायत और म्युनिसिपैलिटी दोनों में ही सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 के तहत इन प्रावधानों को इंक्लूड किया हुआ है। क्या इंक्लूड किया हुआ है कि वन बाय थ्री सीट्स किसके लिए रिजर्व रहेंगी? विमेन के लिए, फीमेल के लिए रिजर्व रहेंगी। इवन जो हमारी स्कीम चल रही है ना मनरेगा, एमजी नरेगा, इस एमजी नरेगा स्कीम में भी one by third seat reserve की हुई है फॉर विमेन के लिए। Plus national commission for women बनाई गई है ताकि वुमेन से जुड़े हुए जितने भी क्लॉज हैं, लॉज हैं, प्रावधान है, प्रोविजंस हैं, उन सबको चेक करने के लिए कोई तो एक हमारे पास होना चाहिए ना स्रोत जो पूरे इन चीजों को चेक कर सके, उसके बारे में हमें एक्सप्लेन कर सके, तो वो है यहाँ पर बनाया गया है, ठीक है। प्लस साथ ही साथ sexual harassment of women at work place, महिलाओं का कार्यस्थल पर जो यौन उत्पीड़न किया जाता है उन सबके खिलाफ भी यहाँ पर ऑलरेडी एक्ट चले हुए हैं। तो ये सारे एक्ट्स यहाँ पे हमसे जो है वो बने हुए हैं। और चैलेंजेस क्या है यहाँ पर? चैलेंजेस मैं बात करूँ तो देखो भाई, फैमिली ड्यूटी, सभी लोग इस बात को अच्छे से जानते हैं कि अ, महिलाओं के लिए यहाँ पर जो जॉब है ना उसको उतनी प्रायोरिटी नहीं दी जाती है, फाइनेंशियल लाइफ को, सॉरी प्रोफेशनल लाइफ को प्रायोरिटी नहीं दी जाती है, उनको मॉरल सपोर्ट, इमोशनल सपोर्ट नहीं दिया जाता है, ठीक है। बच्चा होने के बाद, शादी होने के बाद बहुत सारी विमेन जो है वो अपनी आगे के करियर को छोड़ना पड़ जाता है क्योंकि उनको अभी आगे अपनी और जिम्मेदारियों को भी संभालना पड़ती है। प्लस साथ ही साथ मातृत्व की जिम्मेदारी महिलाओं की प्राथमिक जिम्मेदारी के रूप में मानी जाती है कि सबसे बड़ा जो कर्म है, बिल्कुल सही है, मैं इस बात से मना नहीं कर रही हूँ, ना ही इस बात में कोई दो राय है, definitely this is the true, but उस टाइम पीरियड में और लोगों का सपोर्ट भी तो मिलना चाहिए, और लोगों को भी तो सपोर्ट इस चीज में करना चाहिए ना। तो वो बात है, बिल्कुल महिला की जिम्मेदारी है मातृत्व की, बट उसी के साथ साथ और लोगों का सपोर्ट भी तो जरूरी है ना, ठीक है। सिर्फ अकेली महिला की जिम्मेदारी नहीं है, मानते हैं ना सब लोग इस चीज को। बाकी टाइम बैलेंस करना, जॉब और फैमिली के बीच में टाइम बैलेंस करना भारत की महिला के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल पड़ जाता है। बिजनेस टूर्स और ट्रेनिंग में यहाँ पर जो है वो बाहर जाना, अपने करियर में और ज्यादा चीजों को लेके आना, ये महिलाओं के लिए बहुत बड़ा एक हर्डल के रूप में बन जाता है, ठीक है। तो चैलेंजेस ये सारे आते हैं। बाकी हमारी सोसाइटी जो है वो काफी ज्यादा लैंगिक जो है भेदभाव करने में विश्वास रखती है। बाकी मैटरनिटी लीव जो है वो बहुत ज्यादा अच्छे इंटेंशन से देखी नहीं जाती है। उनको ये बोलते हैं कि भाई अगर विमेन को हम हायर करेंगे तो 24 हफ्ते की उनको मैटरनिटी लीव देनी पड़ेगी, इसलिए क्या करो, मेल को हायर करना शुरू करो, विमेन को हायर करना ही बंद कर दो, फीमेल को हायर करना, सॉरी फीमेल को हायर करना बंद कर दो, मेल को हायर करना शुरू करो। बाकी इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट आया था, समान पारिश्रमिक अधिनियम आया था 1976 में, जिसमें ये बोला गया था कि इंडियन वर्किंग वुमेन को बहुत कम पैसा दिया जाता है एज कंपेयर टू मैन, इसको यहाँ पर लाने की कोशिश की गई थी। ऐसी मेंटली सेक्सुअल हरासमेंट के केसेस भी बहुत ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं, चाहे वो कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो, काम करते हुए हो, ट्रैवल करते हुए हो, आप लोग सभी इस प्रकार की चीजों को जरूर न्यूज में सुनते ही हैं, सब लोग कभी ना कभी इस चीज को यहाँ पर कवर अप सबने किया ही होगा, ठीक है।
तो ये सारी चीजें हैं, इसको आप याद रखिएगा। ये सब चीजें जो है हमसे पूछी जा सकती हैं कि क्या है क्या नहीं है, किस तरीके की चीजें हैं, तो ये बिल्कुल है, याद रखिएगा यहाँ पर। और लीडरशिप में भी, नेतृत्व के संबंधित भूमिकाओं में भी काफी ज्यादा जो है लोगों को उतना ज्यादा भरोसा नहीं देता है, बहुत कम रिप्रेजेंट करने में देखने को मिलता है। तो महिलाओं के लिए काफी सारी चीजों पर आप देख सकते हैं भेदभाव जैसी चीजें हमें देखने को हर एक लेवल पे मिलती ही मिलती है। तो बस वही पॉइंट है कि ये जो चीजें हमें देखने को ऐसे मिल रही है अंडर रिप्रेजेंटेशन और ये सारी चीजें, वो हमारे लिए काफी बड़ा इशू बन जाती है। ठीक है भाई, बाकी आगे की बात करूँ तो देखो भाई बिल्कुल आगे के लिए क्या किया जा सकता है, आगे के लिए इम्प्रूवमेंट की जा सकती है, इसमें काफी सारी चीजों को यहाँ पर चेंजेस में लाया जा सकता है, कोशिश की जा सकती है इसको और बढ़ावा देने की। और भाई वही है कि सेक्सुअल हरासमेंट के लिए पॉलिसी बनाई जानी चाहिए, वुमेन को यहाँ पर सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जानी चाहिए। सबको इस पूरे इशू को बहुत अच्छे तरीके से देखना चाहिए और इन चैलेंजेस को जितना ज्यादा अगर हम कम करने की कोशिश करें, सारे चैलेंजेस में ज्यादा से ज्यादा जो है हमें क्या कोशिश करनी चाहिए कि हम इन चीजों को रोकथाम में कैसे बढ़ा सकते हैं। इनके रोकथाम जो है ना वो आज के टाइम पे मैं कहूँगी कि बहुत कम चल रहे हैं, रोकथाम जैसी चीजें बहुत कम है। तो वो रोकथाम करने की किसको जरूरत है? लोगों को ही, लोगों को ही अपनी ऐसी पॉलिसीज लानी पड़ेंगी ना ताकि इसको रोका जा सके। तो बिल्कुल लोगों को ही उन पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है। बढ़ते हैं आगे यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, वो है हमारा अभी राजस्थान में जो है eastern Rajasthan canal project, Madhya Pradesh सरकार ने राजस्थान के पूर्वी राजस्थान हिस्से में नहर परियोजना को यहाँ पर काफी ज्यादा विरोध किया है। देखो क्या होता है कि वहाँ पर तीन नदियों को जोड़ने का प्रोजेक्ट है, इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट है, तो वहीं पर वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है यहाँ पर। तो राजस्थान आप जानते हैं काफी बड़ा स्टेट है इंडिया का, मतलब बड़ा क्या सबसे बड़ा ही स्टेट है यहाँ पर, और 10.4% एरिया है, लेकिन वहाँ पर 1.16% वाटर है, बाकी इसमें ग्राउंड वाटर है। सबसे बड़ा जो वहाँ का एक पूरे एरिया में अगर मैं बात करूँ तो सबसे बड़ा एरिया वहाँ पर किस चीज का बनता है, काफी बड़ा एरिया बन जाता है, वो है चंबल नदी का। चंबल नदी वहाँ की सबसे इंपॉर्टेंट नदी में काउंट की जाती है। ठीक है भाई, तो चंबल नदी यहाँ पर है। और लेकिन क्या है कि भाई कोटा बैरेज के थ्रू उसको पानी यूज नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर चंबल सेंचुरी जो है एमपी, यूपी और राजस्थान के ट्राई जंक्शन पे तीनों के त्रिसंगम पर स्थित है, तो इसको इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है। अभी ये प्रोजेक्ट चलाया गया है, वो क्या होगा उस प्रोजेक्ट में, उस प्रोजेक्ट में आप जितना भी चंबल नदी का सरप्लस पानी, सरप्लस का मतलब क्या होता है कि जो भी उनका अधिक पानी होता है, जो एक्स्ट्रा पानी होता है, उसको आप बाकी छोटी-छोटी नदियाँ जो है कुन्नू, कुल, पार्वती, कालीसिंध, मेज, इन सब में जो है आप पानी को यहाँ पर लाना शुरू कर दोगे।
तो पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना में यही सब चीजों को जो है वो काम करने की जरूरत की जा रही है। दो लाख हेक्टेयर से ज्यादा का यहाँ पर रीजन की डिमांड की जा रही है और राजस्थान जो है इसके लिए पूरा अभी स्टार्ट कर रहा है चंबल रिवर के ऊपर। तो इसको याद रखिएगा, एक नहर की परियोजना स्टार्ट की जा रही है और उसी एरिया में मध्य प्रदेश की सरकार ने भी नेवाज नदी के ऊपर मोहनपुरा डैम यहाँ पर बनाया। तो वहां पर सेंटर जो सरकार है ना, अभी तक कोई असिस्टेंस दे नहीं रही है, हेल्प नहीं दे रही है। राजस्थान ने खुद ही अपनी सरकार का पूरा बजट जो अभी आया है उसी में सारे के ऊपर बात करके इस पूरे को तय करके सॉल्व किया। ठीक है, तो राजस्थान की गवर्नमेंट ने खुद ही अपने तरीके से इस पूरे को सॉल्व किया है। और वाटर जो है यहाँ पर स्टेट का सब्जेक्ट है, इसमें वाटर से जुड़ी हुई जितनी भी चीजें हैं, परियोजनाएं हैं, काम है, चीजें हैं, वो सब यहाँ पर खुद कौन कर सकता है, वो यहाँ पर खुद से स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है, क्योंकि उनके पास इस चीज का अधिकार होता है। ठीक है, तो सेंटर ने यहाँ पर कई ऑब्जेक्शंस भी क्रिएट करे हैं, जैसे कि यहाँ पर 75% से ज्यादा जो है यहाँ पर निर्भर रहते हैं उस चीज के ऊपर। और सेंटर यहाँ पर जो है ईस्टर्न प्रोजेक्ट और पार्वती कालीसिंध चंबल लिंक प्रोजेक्ट को यहाँ पर स्टार्ट कर रहा है और नेशनल प्रोजेक्ट को डिक्लेयर करेंगे यहाँ पर, क्योंकि पानी यहाँ पर काफी ज्यादा अमाउंट में यूज किया जाएगा और इस तरीके के जितने भी पानी के प्रोजेक्ट्स होते हैं उसको आपको मतलब इस प्रोजेक्ट के थ्रू आपको तहत पूरा एक डिफाइन करना पड़ता है, चीजों को उसमें लेके आना पड़ता है। तो ये वाला प्रोजेक्ट जो है पूरा इस चीज के लिए स्टार्ट किया गया, काफी अच्छा प्रोजेक्ट है और इसको और ज्यादा भी इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ठीक है भाई, तो ये भी याद रखिएगा। बाकी वही है, इस रीजन के अंदर पूरा चल रहा है, ये आप देख सकते हो। तो आप कह सकते हो कि राजस्थान के स्टेट में हाइड्रो पॉलिटिक्स चल रही है, मतलब पानी के ऊपर पॉलिटिक्स चल रही है, हम कह सकते हैं ना ये एक हाइड्रो पॉलिटिक्स के रूप में है, है ना। तो हाइड्रो पॉलिटिक्स के रूप में आज के समय में ये चीज चल रही है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट इसके अंदर और भी चीजों को समझ लेते हैं। न्यूट्रिनोज या न्यूट्रियंस, इसको कहते हैं न्यूट्रिनोज या न्यूट्रियंस, अलग-अलग नामों से ये जाना जाता है। बाकी अगर मैं आप बात करूं कि न्यूट्रिनोज या न्यूट्रियंस क्या कहते, क्या होते क्या है ये, यहाँ पर न्यूट्रिनो एक सब एटॉमिक पार्टिकल होता है जो कि इलेक्ट्रॉन के जैसा ही होता है, लेकिन इसका इलेक्ट्रॉन चार्ज बहुत कम होता है, जीरो के रूप में भी इसको काउंट कर सकते हैं। मतलब बहुत ही कम अमाउंट में ये एक चार्ज जो है वो यहाँ पर एक स्थापित होता है और इससे आपके एग्जाम में सीधा-सीधा जो है वो यहाँ पर पूछा जा सकता है इस पे क्वेश्चन कि भाई ये क्या होते हैं। तो देखो ये बहुत ज्यादा ब्रह्मांड में मिलने वाले हैं, न्यूक्लियर रिएक्शंस में इस्तेमाल किए जाते हैं, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं, एक पार्टिकल्स, ये पार्टिकल्स है या एंटी पार्टिकल्स है, ये स्टडी यहाँ पर आ रही है। बाकी ये क्या है कि भाई अपने कलर को ये चेंज कर सकते हैं, अपने फ्लेवर को ये चेंज कर सकते हैं, जब भी एक जगह से दूसरी जगह ये जा रहे हैं अपने फ्लेवर को, कलर को ये चेंज कर सकते हैं। इनका रोल क्या है, हमारा ही रोल इनका आता है, न्यूट्रियंस का रोल आता है एस्ट्रोफिजिक्स में और पार्टिकल फिजिक्स में, जिसकी वजह से हम काफी सारे डिस्कवरीज वगैरह को भी यहाँ पर अंजाम दे सकते हैं। ठीक है भाई, तो ये भी एक याद रखना है इसके अंदर। सो, ये बहुत ज्यादा ना एक वीक मैटर में काउंट किए जाते हैं, जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना न्यूट्रॉन्स को इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, उसी प्रकार से एक और यहाँ पे कैटेगरी डिस्कवर की गई है जो है न्यूट्रियंस। ठीक है, तो अभी इनकी जो डिस्कवरी आई है न्यूट्रियंस की, ये बेसिकली यही बात कहता है कि बहुत ज्यादा अमाउंट में मिलता है ये, सन के अंदर में मिलता है, सन को इकट्ठा करने करने के भी काबिल है और सन को यहाँ पर तोड़ने के लिए फिजन और फ्यूजन दोनों करने के लिए काबिल है ये वाला। और इंडिया के लिए इसके लिए न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी भी यहाँ पर बनाई गई है, जिसका काम भी इसी से जुड़ी हुई चीजों को देखना होगा। और तमिलनाडु ने यहाँ पर बोला है कि भाई इसको हम बनाएंगे तो ये बहुत ज्यादा एक हमारे ना एक रिएक्टर यहाँ पे क्रिएट करेगा। तो इश्यूज यहाँ पर काफी सारे आए थे इसके अंदर, छोटे छोटे से पार्टिकल्स हैं, जैसे आप लोग जानते हैं ना कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन मिलकर के यहाँ पर बनाते हैं, ये उसका भी छोटा पार्ट, लेकिन ये एटम का पार्ट नहीं, ठीक है। जैसे प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर एक पार्ट है ही, न्यूट्रिनो भी एक तरीके का बहुत छोटा सा मिलने वाला पार्ट है, लेकिन ये एटम का पार्ट नहीं है, लेकिन ये नेचर में एग्जिस्ट करता है, बहुत कम मास होता है इसका, बहुत इलेक्ट्रिक चार्ज भी नहीं होता इसका। तो यहाँ पर ये जो न्यूट्रिनोज है ये कहाँ से निकल के आते हैं, ऐसा कहा जाता है कि ये सन से निकल के आते हैं, स्टार से निकल के आते हैं, और जो भी बिग बैंग थ्योरी के हिसाब से हमारे सोलर सिस्टम में जो भी चीजें एग्जिस्ट कर रही है वहां से निकल के आते हैं। प्लस इसको आप लैब्स में भी क्रिएट कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स में क्रिएट कर सकते हो लैब में भी, ठीक है। तो लेबोरेटरी जो भी बनाई जा रही है ना, इसको लेबोरेटरी में बहुत ज्यादा नहीं, बहुत वीक होते हैं ना, इसलिए यहाँ पर क्या होगा कि अगर हम लेबोरेटरी को अंडरग्राउंड में सिचुएट करेंगे तो इजीली इसको डिस्कवर करना आसान हो जाता है। तो यही कोशिश की, की गई है इसके अंदर, न्यूट्रिनोस के अंदर ये आ, मतलब यहाँ पे बोला गया कि भाई हाँ एक थ्योरी एग्जिस्ट करती है जिसके अंदर न्यूट्रिनोस जैसी चीज भी एग्जिस्ट करती है, अलग अलग फ्लेवर में आते हैं ये, जैसे कि इलेक्ट्रॉन, मुऑन एंड ताउ, ठीक है। और ये ट्रैवल करते हैं तो एक जगह से दूसरी जगह भी, भी ये जा, जा सकते हैं, और इसी को हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिनो ऑसिलेशन।
बहुत ही अनयूजुअल सी चीज है और ये दो एटम्स के डिके होने की वजह से भी बन सकता है, सुपरनोवा के समय भी बन सकता है, किसी ना किसी तरह तो इसको दोबारा से भी बनाया जा सकता है। ठीक है भाई, बा, बाकी मैं बात करूं सबसे ज्यादा कहाँ से देखने को मिले हैं, तो भाई ये सबसे ज्यादा आपको सन के माध्यम से देखने को मिले हैं। और ये आप अर्थ के इंटीरियर को जानने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, एस्ट्रोफिजिक्स के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये अलग-अलग प्रकार से इसको आप यूज कर सकते हो, इसको मतलब याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अभी डिस्कवरी हुई, बाकी इसमें जो भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होगी वो मैं आपको धीरे-धीरे करके बताती रहूँगी। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। अभी ये एक और नया टेलीस्कोप डिस्कवर किया गया है, जिसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा जेम्स वेब टेलीस्कोप का, ये पूरा क्या स्टडी करेगा, ये स्पेस में काफी बड़ा एक पार्टिकल है, इसमें बहुत हाई रिजोल्यूशन सारी चीजें यहाँ पे बनाई गई हैं। तो ये जो भी कॉस्मोलॉजी होती है ना, कॉस्मोलॉजी समझते हैं ना सब लोग, पूरी यूनिवर्स की स्टडी, वहां पर ये सारा कुछ चेक करेगा कि भाई पहला स्टार कौन सा था, सबसे फर्स्ट स्टार कौन सा बना, ऐसे ही फर्स्ट हमारी जो है गैलेक्सी वो कैसे बनी, ये सारी चीजें आप इससे पता कर सकते हो। एस्ट्रोनॉमी और कॉस्मोलॉजी में इन सारी चीजों को हम पता करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यूएसए की जो नासा है और इन्होंने यहाँ पर पूरा इसको तैयार किया है और कनाडा और यूरोपियन के साथ मिलकर के इसको बनाया है। यूरोप और कनाडा के साथ मिलकर बहुत ज्यादा पावरफुल टेलीस्कोप के रूप में इसको बनाया जाएगा। हबल टेलीस्कोप का ये एक सक्सेसर के रूप में, उत्तराधिकारी के रूप में इसको जाना जाता है। ठीक है, ऐसा कहा जाता है कि ये कोई अलग-अलग से नई और अप्रत्याशित खोजों को पता चलने की उम्मीद इससे होती है, जिसके वजह से मानवता को ब्रह्मांड की उत्पत्ति और उसमें हमारे अस्तित्व को समझने में मदद मिलेगी। और इसका ऑब्जेक्टिव यहाँ पर ये है, ये सब चीजों को जानना है और इन सब चीजों के लिए इसका ऑब्जेक्टिव बनाया गया है। और ये जो है प्रॉपर तरीके से अभी L two Lagrange point two में सिचुएट किया जाएगा, पावरफुल मशीन है। और ये 13.5 बिलियन ईयर्स से पहले के जो स्टार्स बन रहे हैं और सबसे पहला यूनिवर्स कैसे बना था, उन सब चीजों को जान, जानने की क्षमता रखता है। तो उसे कई इमेजेस भी देखने को मिली हैं अभी कि भाई ऐसा ऐसा कुछ है यहाँ पर, तो काफी सारी ऐसी इमेजेस है, लाइव इमेजेस जो यहाँ पर देखने को मिली है। ठीक है भाई, नेक्स्ट आते हैं हमारे पुलिस रिफॉर्म। ज्यादा बड़ा आज का पूरा लेक्चर नहीं होगा, छोटे छोटे से आर्टिकल्स हैं, इसको फटाफट कंप्लीट करते हैं। पुलिस रिफॉर्म्स की यहाँ पर बात की गई है कि भाई हम पुलिस रिफॉर्म्स की अगर बात करें, पुलिस के मुखबिर ही अगर निगरानी सीमित सदस्य होते हैं और हत्या के मामले में आरोपी भी होते हैं, तो यहाँ पर उचित प्रक्रिया के मायने क्या होते हैं। पुलिस रिफॉर्म का मतलब यही होता है कि आप पूरा क्या करो, जो भी चीजें चल रही हैं उसमें कोई कोई चेंजेस लाने की जरूरत है। वाइस प्रेसिडेंट ने भी इसके ऊपर काफी सारी बातें बोली थी कि हमें इसमें चेंज करना है, साइबर क्राइम की चीजें वगैरह। एक्चुअली में आफ्टर 1857 रिवोल्ट में चीजें चेंज करी गई थी। सबसे पहले पुलिसिंग का इस, का मिसयूज भी कई बार लोग यहाँ पर जो है वो करते हैं, तो पुलिस रिफॉर्म की जरूरत है यहाँ पर। स्टार्टिंग से 1857 के टाइम पीरियड की बात करूँ मैं तो पुलिस एक्ट 1861 यहाँ पे पास किया गया था, जिसमें यही था कि भाई जो भी मूवमेंट यहाँ पर करते हैं, जो भी हमारे यहाँ पर आंदोलन करने वाले लोग हैं, उनको दबाने का काम करना है। उसके बाद से धीरे धीरे करते करते पुलिस का स्ट्रक्चर डिफाइन किया गया। सबसे पहले पुलिस रिफॉर्म जो है 1857 से पहले लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किए थे, कॉर्नवालिस कोड उसके नाम से जाना जाता है, थाना चौकी ये सब बनाए थे उन्होंने। अब पुलिस यहाँ पर ऐसी जो है कई बार ऐसी शिकायतें मिली हैं जैसे पुलिस ने कभी गैर कानूनी गिरफ्तारी, तलाशी, हिरासत में मौत, हिरासत में यातना, भ्रष्टाचार, व्यक्तिगत लाभ के लिए दुरुपयोग करना, इन सबको यहाँ पर किया जाता है। ठीक है, ये सब चीजें प्रूफ होने के बाद ही पुलिस अधिकारी कई बार सजा से बच जाती है। ठीक है, कई बार ऐसा देखा गया कि भाई जो हिरासत में जिनको जिनको रखा जाता है उनमें कई बार मौतें हुई हैं, जैसे चार हजार चार सौ एटी फोर लो, लोग हैं जिनकी यहाँ पर मौत होने का यहाँ पर पता चला है। कई बार ऐसे पता चला है कि भाई उनकी पुलिस के साथ मुठभेड़ में मौत हो गई है। तो यहाँ पर जो ये मानव अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, तो इसमें पुलिस उत्तरदायित्व के दृष्टिकोणों से यहाँ पर अब सुधार करने की जरूरत है। कुछ अकाउंटेबिलिटी तो होनी चाहिए। कोई तो आप टॉर्चर कर रहे हो तो उसके लिए भी तो एक पूरा एक तैयारी होनी चाहिए। नीति आयोग ने काफी सारी चीजें कही थी इसको चेंज करने के लिए, इसको ठीक करने के लिए। यहाँ पर वही है कि यहाँ पर कस्टडी के लिए, यहाँ पर टॉर्चर करने के लिए लॉज बनाए गए हैं। भारत ने यहाँ पर 1997 से यातना और क्रूर गतिविधियों के विरुद्ध यहाँ पर नए नए यहाँ पर लॉज बनाए हैं, लेकिन इनकी पुष्टि अभी तक नहीं की गई क्योंकि अभी भी भारत में कोई व्यापक कानून अभी तक भी तैयार नहीं किया गया। 2017 में भी इसकी बात हुई थी, लेकिन फिर भी सरकार ने अभी तक इस संबंध में कोई भी कार्यवाही नहीं करी है। ठीक है, राजनीति का हस्तक्षेप बहुत ज्यादा रहता है। पुरुष जो भी जितने भी भाई राजनीति के माफिया है, राजनीति के बड़े बड़े लोग हैं, उन सब लोगों ने इस पूरी की पूरी पावर का मिसयूज हमेशा से ही पुलिस के लिए करवाया। पुलिस का यूज मिनिस्टर्स और बड़े बड़े नेताओं ने यहाँ पर अपने फायदे के लिए हमेशा ही करवाया है, अपना फायदा या अपना पॉलिटिकल फायदा निकलवाना है। और इस बात से सब लोग अवगत हैं, बिल्कुल everyone is familiar with this thing that इस चीज का इस्तेमाल कहीं ना कहीं नेगेटिव पर्पस में किया ही जाता है। तो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस यहाँ पर अच्छी खासी रहती है और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी डेफिसिट है। राजस्थान और वेस्ट बंगाल के अंदर यहाँ पर स्टेट की पुलिस फोर्स में 75% और 71% की यहाँ पर डेफिशिएंसी चल रही है। ठीक है, और उनके पास जो व्हीकल्स उनको चाहिए होते हैं, उनको जो यहाँ पर स्टेट फोर्स की चीजें चाहिए होती हैं वो उनको नहीं मिलती। और वैकेंसीज भी काफी ज्यादा है। स्टेट पुलिस फोर्स में आप देख सकते हो चौबीस परसेंट, पांच पॉइंट पांच लाख परसेंट से ज्यादा वैकेंसियां चल रही हैं।
तो भाई ये यहाँ पर कि अगर वैकेंसियाँ चलेंगी और लोग नहीं होंगे तो भाई फिर कैसे काम चलेगा? तो पुलिस रिफॉर्म्स की जरूरत है यहाँ पर। और लॉ कमीशन, एआरसी कमीशन, काफी लोगों ने इसके ऊपर चेंजेस करने की काफी सारी बातें कही है, पर आज भी उसके ऊपर ट्रेनिंग और भर्तियाँ सही तरीके से करना आज भी नहीं हो पाता है। ठीक है भाई, तो यही है कि एक कमीशन बनाई बनाई जानी चाहिए, तो इनकी परफॉर्मेंस, इनकी हर चीज के ऊपर निगरानी रखे। यहाँ पर जो भी अरेस्ट करना है सारी चीजों को यहाँ पर देखिए, पुलिस एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड यहाँ पर बनाए जो कि सारी पोस्टिंग्स, ट्रांसफर, प्रमोशन को चेक करे, डीएसपी को और सारी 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 रैंक्स को देखे, यहाँ पर डीजीपी बनाया जाए, हर चीज से यहाँ पर जो है तहत पूरा यहाँ पर तैयार किया जा सके। ठीक है भाई, तो सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पर इस तरीके से डायरेक्टिव दिए थे, जैसे कि एक स्टेट सिक्योरिटी कमीशन बनाओ, फिक्स टेन्योर रखो, एसपी और एसएचओ का यहाँ पर दो दो साल का टर्म रखो, इन्वेस्टिगेशन बनाओ, पुलिस एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड बनाओ, ये सारी चीजें यहाँ पे बनाई जानी चाहिए। बट ये वाला सवाल जो है आप किसमें यूज कर सकते हो, मेंस के अंदर। मेंस में जो हमारा जीएस पेपर थ्री आता है UPSC का, उसमें आप इस पूरे को इस्तेमाल कर सकते हैं। नोट्स को जो भी आपको यहाँ पर मिल रहा है आपके सामने लिखा हुआ है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपने हिसाब से अपने आंसर्स में इसको लिख सकते हो। जैसे जैसे स्टेटमेंट मैंने यहाँ पर आपको प्रोवाइड करी है, सेम उसी प्रकार की स्टेटमेंट आप यूज कर सकते हो, कोई भी अलग प्रकार की स्टेटमेंट नहीं है, सब कुछ सामने आपके लिखा है, उन्हीं को आपने इस्तेमाल करके अपना मेंस का आंसर राइटिंग को फ्रेम कर सकते हो। इसमें आपका प्री में कुछ नहीं पूछ रहा है, प्री में ऐसा कोई सवाल नहीं है जिससे पूछा जा सकता है, बट मेंस में आपके इस पूरे से कोई ना कोई सवाल बन सकता है कि भाई आपको क्या लगता है कि आज की पुलिस में क्या चैलेंजेस हैं, या आज की पुलिस में होने वाले क्या क्या चेंजेस आप कह सकते हो कि भाई हम ये चेंजेस यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, तो वो सारी बातें यहाँ लिखी हुई है कि हम इसमें क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं, क्या क्या सवाल हैं, वही मैंने आपको पूरा समझाया है। ठीक है भाई, अब आता है हमारा आज का important topic exercise cobra warrior. ये मैं अपने वीकली Current Affairs में भी कवर करा रही हूँ। कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज है यहाँ पर, जो कि फिनलैंड, स्वीडन, साउथ अफ्रीका, ये सब यहाँ पर रॉयल एयरफोर्स और हमारी इंडियन एयरफोर्स भी कर, भी पार्टिसिपेट करती है। 6 मार्च को शुरू होगी। कहाँ पर? यूके में इसको स्टार्ट किया जाएगा। एयरफोर्स की एक्सरसाइज है एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर। सारी स्टेटमेंट ठीक लिखी हुई है। मैं तो आपको यही कहूँगी कि आप डिफेंस न्यूज का एक अलग से सेक्शन बना लो, मेरे वीकली Current Affairs भी आप लोग सुनते ही हो, तो वहाँ पर और ये जो डेली के Current Affair उसमें जो भी आपका ये सेक्शंस आते जाएँगे रिलेटेड टू डिफेंस, उसको आप यहाँ पर कवर अप करते जाइए। ठीक है, डिफेंस की सारी न्यूज आप लोग पूरी यहाँ पर कवर अप करते जाइए, वन बाय वन उसको लिखते जाइए सारी चीजों को। ठीक है भाई, नेक्स्ट, अभी यहाँ पर पहली स्नो मैराथन, बिल्कुल सही है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। भद्रवाह जम्मू के अंदर अभी भारत की पहली स्नो मैराथन को अभी ही ऑर्गेनाइज यहाँ पर कराया गया है। ठीक है, स्नो मैराथन जो है यहाँ पर मैराथन का मतलब होता है कि भाई वहाँ पर एक स्नो मैराथन कराई जाएगी, तो बहुत बड़े लेवल पे एक स्नो के ऊपर मैराथन रन करवाया जाएगा। 12 मार्च से शुरू हो जाएगा ये। सो भद्रवाह एरिया जो है जो वहां पर इस पूरे को ऑर्गेनाइज कराएगी। और लद्दाख में ये बहुत बड़ा टफेस्ट होगा, 72 किलोमीटर के अराउंड ऐसा देखा गया और ऐसा कहा गया कि भाई उसको हम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल करने वाले हैं। ठीक है, फ्रोजन लेक पे बिल्कुल जमी हुई वो लेक है, उसके ऊपर इस पूरे को ऑर्गेनाइज कराएंगे। बहुत बेहतरीन होने वाला है। 21 किलोमीटर के भी कई लोग कह रहे हैं, बाकी इसमें डिपेंड करता है, अभी पूरा डिटेल आएंगी। कहाँ पर कौन सी लेक पे कराएंगे भाई, लेक है तो कोई लेक का नाम तो होगा ना, कौन सी लेक करा रही है यहाँ पर, इस ये लेक का नाम है पेंगोंग सो लेक, ये लद्दाख में सिचुएटेड है। ठीक है, और जम्मू ऑर्गेनाइज करा रही है, पर ये पेंगोंग सो लेक में सिचुएटेड है। 4 घंटे की लंबी ये चलेगी। कहाँ से शुरू होगी? ये लुकुंग से शुरू होकर के मान विलेज तक जाएगी। ठीक है भाई, तो इसको भी एक याद रखिएगा। लद्दाख ने इस पे पूरा जो है अभी तैयारी भी कर दी है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की। ठीक है, लद्दाख यहाँ पर लास्ट रन के नाम से, लास्ट रन के नाम से ये इंपॉर्टेंट न्यूज है। 75 एथलीट्स यहाँ पर आए थे और उस पूरे को यहाँ पर फ्रोजन लेक के ऊपर स्टार्ट करवाया गया था। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक फैक्ट्स? ये थे आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। आज का लेक्चर बहुत ज्यादा बड़ा नहीं था, ठीक है, और सब लोग अपने बहुत जोश से इस महीने की सारे नोट्स को कवर अप करना, और ये नहीं कि सिर्फ 4 दिन शुरुआत के कर लिए उसके बाद भूल गए, ऐसे नहीं करिएगा। अपनी कॉन्टिन्यूटी को खराब मत करिएगा, कॉन्टिन्यूटी बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे चीजों में कॉन्टिन्यूटी बना के रख करके सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। ठीक है भाई, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you everyone for listening. धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।